दोस्तों यह ड्रोइंग तो दियाओं जैसे प्रेक्टिकल ड्रोइंग है यह तो अभी छोड़े हैं अभी इसका जो इंजिनेरिंग ड्रोइंग होता है वह कैसे होता है वह दिखिए यह एक फेज आया है फेज आके MCV में खुशा MCV से निकलके यह OILER का जो NC-point है ुसमें खुशने का बाद जो पुस-बाटम का NC-point है उसमें खुशा उसमें से निकलके पुस-बाटम का इनो जो स्टार्ड बोलते हैं उसी में खुशा याँ पर फिर एक होलडिंग दिया है मेन कुंड़क्टर का होलडिंग किया है इसको पेरालाल में देने से होलडिंग हो जाता है और यहां से आगे है टाइमर में टाैमर का जो A1 में है इधार लूप करना पड़ता है टाइमर को डालटा N-C-N-O से तब जाके डालटा को प्रणण निकलाएगा और अभी दिखिये यह डालटा का जो टाइमर का N-C है टाइमर का N-C से यह टाइमर का पॉयंट हो गया है यह तक यह टाइमर का जो एन सी है उसी का जो पॉइंट से निकल के डाल्टा का इन सी से दे के यह स्टार कॉंटक्टर को कनेक्शिन दिया और टाइमर का जो टाइमर का डाल्टा है मतलब मैन कॉंटक्टर है उसी से मैन आया है उही से यह जो स्टार का इन सी पॉइंट से मैन को दिया है इसमें भी होल्डिंग दिया है मैन का इनो पॉइंट से स्टार का इनो से मैन को कोईल में आया और मैन का इनो से इसको होल्डिंग किया है फिर आया एक टाइमर का इनो जो डाल्टा बोल रहा है टाइमर का डाल्टा से आया इनो से आके स्टार के जो स्टार कोंटक्टर है उ पचले पच्छी जोड़ही है कि हुआ एंशी से देकिर डल्टा का क्वाइल में दिया है यह वान में और यह टू में देखिए डारेट रख लोग न्यूटेल दे दिया है यह टाइमर को भी न्यूटेल चाहिए यह स्टार कॉंटक्टर को चाहिए मैं कॉंटक्टर को डल्टा को फिर यहां से उठके चला गया कि यह देखिए यह ओप पोचीशन का इंडिकटर है यह स्टार्ट का है यह रानिंग का है यह ट्रिविंग का है तो मैं से उठा के देखिए मैं का जो एंसी पॉइंट से काटके यह पॉइंट में दिया है जो ओप इंडिकेशन है दूसरा स्टार का इनो पॉइंट से दिया है स्टार्ट वाला को डल्टा का इनो से दिया है रानिंग पॉइंट को ट्रिपिंग वाला को यह ओईलर को जो 98.98 के जो टर्मिनियल है उहां साहिए लेकि यहां पर 94, 95, 96, 97, 98 होता है 97, 96 में स्ट कर देते हैं ताकि 98 एनसी होने से वह आमें से एन हो रहता है नॉर्मिल में जब ट्रिप करता है तो यह एनसी हो जाता है तो यह 98 पॉइंट से यह आ जाता है ट्रिपिंग में यह है शोट्खट का जो ड्रोई है यह तना इसको देख रहा है प्यक्टि के लिए बनाने के लिए कितना मने टाइम लागा है और क्या-क्या बनाना पड़ा है अब यह देखिए कि इसमें कितना ज़दी हो गया कर दो